मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है rizwan bhatti। एक मरतबा फिर हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ, अपनी सीरीज़ के साथ, amal e saleh की सीरीज़ के साथ, जिसमें आज हम टॉपिक आपके लिए लेकर आ रहे हैं पड़ोसी से प्यार। गुज़िश्ता चार हफ्तों से जो हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं, आप देख रहे हैं और उम्मीद है कि आपको कुछ न कुछ इसमें से तालीम मिल रही होगी। तो आज हम जो टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं वो है पड़ोसी से प्यार। तो आइए शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम को। हमने अब तक जो गुफ्तगू की है उसमें एक सवाल पैदा होता है कि ठीक है कि शरीयत ने कहा था कि किसी की इज़्ज़त पर हमला नहीं करना, हमने किसी किस्म के ख़यालात अपने जहनों में पैदा नहीं होने देने। सच ये है कि शरीयत में भी यही कहा गया है कि झूठी कसम नहीं उठाना। अब हम किसी किस्म की कसम नहीं उठाएंगे, एक एतबार की कैफियत माशरे में पैदा करेंगे। ये भी ठीक है कि हमें इंतकाम भी नहीं लेना, लेकिन सवाल ये पैदा होता है हमें क्या तकलीफ़ है? उसका जवाब बहुत आसान है जो शरीयत में मौजूद था, और वो ये था कि अपने पड़ोसी से अपने जैसी मोहब्बत करना। आप भी इंसान हैं और आपका पड़ोसी भी इंसान है। जैसा सलूक आप चाहते हैं आप उसके साथ कर सकते हैं। आप दूसरे के साथ वैसा सलूक करें कि ये इंसानियत का तकाज़ा पूरा करे। अगर वाकई इंसानियत को आगे बढ़ाना है और इंसानी माशरा कायम करना है तो फिर ये सारे amal e saleh का जुज़ लाज़िम होंगे। इसके बगैर वो इंसानी माशरा है ही नहीं, ना कहलाएगा। वो एक शैतानी माशरा है जिसके चारों तरफ इज़्ज़त महफूज नहीं होगी, किसी की जान महफूज नहीं होगी। चाहे आप इल्ज़ाम लगा दें, चाहे झूठी कस्में खा लें, आप मोतबर नहीं ठहरते। दूसरों को झूठा बनाते रहते हैं, आप दूसरों की आंखें निकालते रहते हैं, हाथ तोड़ते रहते हैं। इस माशरे को कभी इंसानी माशरा रहने ही नहीं देते। तकाज़ा इस बात का है कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रखें, बराबर उससे मोहब्बत की जाए कि जैसा आप चाहते हैं वैसा ही हो। तकरीबन सारे ही मुत्तफ़िक होंगे, लेकिन जब यहूदी को ये हुक्म दिया गया कि पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत करना, तो उन्होंने इसका नतीजा ये निकाला कि हाँ, पड़ोसी का प्यार तो ठीक है, लेकिन उसमें दुश्मन शामिल नहीं है, दुश्मन से अदावत रखना पड़ेगी। अगर हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका पाँच बाब और उसकी तिरालीस आयत से अड़तालीस आयत तक तो देखें तो मेरे मसीह ने इरशाद फरमाया है, तुम सुन चुके हो कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। तुम उसका मतलब ये लेते हो कि अपने दुश्मन से अदावत रखो, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो कि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को नेकों और बदों दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मी बरसाता है। क्योंकि अगर तुम मोहब्बत रखने वालों से मोहब्बत रखोगे तो तुम्हारे लिए क्या अजर है? क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा ही करते हैं? और अगर तुम फ़कत अपने भाई को ही सलाम करो तो क्या ज़्यादा करते हो? या गैर कौमों के लोगों के साथ भी ऐसा ही करते हो? बस चाहे कि तुम कामिल हो जैसे तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है।
आपने ये कहा था कि तुम ये मतलब नहीं निकालते हो कि दुश्मन से नफ़रत करना, उसका बदला नहीं लेना, उससे इंतकाम नहीं लेना। हाँ ठीक है, अपने पड़ोसी की इज़्ज़त का तुम ख्याल रखना, लेकिन दुश्मनों की इज़्ज़त लूटना हमारा फ़रीज़ा बनता है। पड़ोसी की जान नहीं लेंगे, लेकिन जो हमारा दुश्मन है उसकी जान बख्शेंगे भी नहीं। कैसे साबित होगा कि हम खुदा के दीनदार बंदे हैं? ठीक है, हम कसम नहीं खाते, झूठी कसम भी नहीं खाते, पड़ोसी से इस चक्कर में नहीं लड़ते, लेकिन हम झूठा साबित करने के लिए उन पर इल्ज़ामात नहीं लगाते। कौन कौन सी कस्में नहीं खाते? हम सारी कस्में खाते हैं, खुदा की कसम, फ़लाँ की कसम, उसकी कसम, इसकी कसम। बहकाने के लिए, झूठ बोलने के, लोगों को मारने के लिए हम हर किस्म की कस्में खाते हैं। हम उसको अपने हाथ से नहीं मारेंगे, पड़ोसी से हम इंतकाम नहीं लेंगे, लेकिन दूसरों को इंतकाम लेने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। लेकिन सैयदना मसीह ने फरमाया, नहीं, तुमने इसकी गलत तालीम की, गलत तशरीह की। इंसान इंसान का पड़ोसी है, हर इंसान दूसरे इंसान का पड़ोसी है, चाहे वो उसका दुश्मन ही क्यों ना हो। आप उससे प्यार करना सीखें। जो तुम्हें परेशान करते हैं, सताते हैं, तुम्हारी ज़िंदगी अजीरन कर देते हैं, जीना दोहबर कर देते हैं, उनके लिए भी दुआ करो। परवरदिगार आलम उसे नेक तौफीक अता फरमाए। क्योंकि दुश्मन को ख़त्म करने के दो तरीके हैं। एक तो ये है कि आप तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दें या बंदूक से गोली मार के उसे मार दें, और दूसरा तरीका ये है कि आप उसके लिए दुआ कीजिए कि वो राह रास्त पर आ जाए, आपका दुश्मन ना रहे, आपका दोस्त बन जाए। तो दुश्मन को ख़त्म करने के लिए आपको गोली का सहारा ना लें, दुआ का सहारा लें। ये सीधी सी बात है कि आपने कहा कि दुआ मांगो। इसके लिए अब सवाल ये पैदा होता है कि हमारे सामने कोई उसवा हसना है तो हम क्या करें, क्यों करें? मिसाल ये दी कि परवरदिगार आलम के फ़ेल पर कभी गौर किया है, वो क्या करते हैं? अगर खुदा ताला इंसान के साथ ऐसा सलूक करना शुरू कर दें कि जो मानने वाले हैं उनके खेतों पर तो बारिश बरसे, लेकिन जो मानने वाले नहीं हैं उनके यहाँ मीना बरसे, काल पड़ जाए। जो मानने वाले हैं उन पर सूरज चमकेगा ताकि फसल पके तैयार हो जाए, लेकिन जो नहीं मानने वाले हैं वहाँ कोई सूरज ना चमके ताकि वो भूखे मर जाएं। लेकिन कभी ऐसे भी देखा है कि वहाँ सूरज ना चमके ताकि वो भूखे मर जाएं, लेकिन कभी आपने ऐसे देखा है कि सिर्फ जो खुदा के मानने वाले हैं उन पर बारिश बरसे, जो खुदा के मानने वाले नहीं हैं उन पर बारिश ना बरसे? सिर्फ उन ममालिक पर बारिश बरसे जो सिर्फ खुदा को मानते हैं, उन पर सूरज भी चमके, हर चीज़ उनको मिले, और जो उस परवरदिगार आलम को नहीं मानते, ना उन पर बारिश बरसे, ना उनको सूरज मिले, और सिर्फ खाली तबाही मिले। क्या ऐसा हुआ है कभी? ये वैसे ही है कि आप ये देखें कि जिसके साथ बुरा सलूक किया उसके साथ बुरा होगा, सब प्यार से मोहब्बत से बात करेंगे वो प्यार मोहब्बत से करेगा। लेकिन परवरदिगार आलम सारी नेमतें हम सब लोगों को देता है। हम सब लोगों को सूरज भी मिलता है, खाने को भी मिलता है, बारिश भी मिलती है, हर वो चीज़ चाहे वो खुदा के मानने वाला है या नहीं है, लेकिन परवरदिगार आलम वो हर नेमत सबको अता करता है। लेकिन परवरदिगार आलम ने सबके साथ एक ही सलूक रवा रखा है, चाहे वो नेक हो बद हो, सबके साथ वो नेकी करता है और नेकी करने की तरगीब देता है, प्यार बढ़ाने के लिए कहता है। अगर हम ये फ़र्ज़ कर लें कि परवरदिगार आलम जो अपने दुश्मनों को ख़त्म नहीं करते, अगर वो ख़त्म कर देते तो आज दुनिया में कोई भी शरीर नहीं रहता, सब का सब ख़त्म हो जाते, कोई भी मौजूद नहीं होता। अगर मौजूद हैं तो उसका मतलब ये है कि खुदा उन्हें ख़त्म नहीं करता। लेकिन जब खुदा उन्हें ख़त्म नहीं करना चाहता तो खुदा के बंदे क्यों उन शरीरों के पीछे डंडा लेके पड़े रहते हैं, तलवारें लेके पड़े रहते हैं, उन्हें ख़त्म करने के लिए तैयार रहते हैं? खुदा तो नहीं चाहता, लेकिन खुदा के बंदे चाहते हैं। अजीब हिकमत है कि देखो, जैसे तुम परवरदिगार के पैरोकार होने का दावा करते हो वैसे काम भी करो। फिर आपने उस ज़माने के माशरे की एक मिसाल दी कि उस ज़माने में जब रोम की हुकूमत थी तो रोमी हुकूमत टैक्स वसूल करती थी, फिर इनकम टैक्स भी लिया करती थी और कस्टम भी लिया करती थी। इसलिए कि उसने कुछ लोग मुकर्रर किए हुए थे जो लोगों से ज़बरदस्ती टैक्स वसूल करते थे या ज़्यादा वसूल करते थे, अपनी जेब में डालते थे, तो लोग उन्हें गद्दार मिल्लत समझते थे, गद्दार दीन भी समझते थे, गद्दार वतन भी समझते थे। आपने कहा कि आपने देखा कि क्या करते हैं। अगर आप एयरपोर्ट पर उतरें और कस्टम ऑफिसर भी उतरे तो कस्टम ऑफिसर से कहा जाता है कि आप ग्रीन चैनल से चले जाएं, और आपसे कहेंगे कि सामान खोलो, दिखाओ उसमें है क्या क्या। अगर अपना बंदा है तो वो खिलाता पिलाता है तो उस पर टैक्स भी कम लगता है। लेकिन अगर दूसरा उस पर बात करें और टैक्स लगा रहे हों उसके ऊपर हम, तो वो कहता है कि भाई ये तो गलत काम है, तुम क्यों कर रहे हो, दूसरे कर रहे हैं, तुम तो ऐसा ना करो। लेकिन उनमें और हम में फ़र्क क्या है? तफरीक होनी चाहिए कि मालूम तो हो कि खुदा के नेक बंदे हो। खुदा के नेक बंदे अपने Amal से ज़ाहिर होते हैं, अपने कामों से ज़ाहिर होते हैं। इसलिए आपने फरमाया किसी से दुश्मनी नहीं करना। दुश्मनी को ख़त्म करने का तरीका सिर्फ एक ही है कि मोहब्बत करो। कि आपने एक दूसरे के साथ कैसा सलूक करना है। हुस्न सलूक अगर नहीं है तो आप दुश्मनी में इजाफ़ा करते हैं। हुस्न सलूक से आप दुश्मनों की तादाद में कमी करते हैं, अपने दोस्तों की तादाद में इजाफ़ा करते हैं। हुस्न सलूक से काम लें, दुश्मनों को माफ़ फरमा दीजिए, उफ़्फ़ दरगुज़र से काम लें और अपने पड़ोसी से अपने जैसा प्यार करें। पड़ोसी सिर्फ वो नहीं है जिसकी दीवार आपके साथ लगती है, पड़ोसी वो है, हर वो शख्स है जो आपके साथ रहता है, आपके साथ चलता है फिरता है, वो आपका पड़ोसी है। चाहे वो आपका दुश्मन ही क्यों ना हो, लेकिन वो भी आपका पड़ोसी है, आपने उससे प्यार करना है। क्या कभी ऐसा हुआ है कि किसी शरीर ने ये दुआ मांगी हो कि खुदाया मेरे घर में एक बेटा पैदा कर दीजिए?
उसके घर में ना हो, लेकिन सिर्फ मोमिनीन के घर में बेटे पैदा होते चले जाएं, नहीं, दोनों के यहाँ बेटे पैदा होते हैं। परवरदिगार सबकी सुनते हैं, वो किसी की बात ठुकराते नहीं हैं, क्योंकि उनकी अपनी पैदा की हुई मखलूक है। वो कैसे उनकी बात ठुकरा सकते हैं जब परवरदिगार आलम उन लोगों को नहीं ठुकराते? तो आप क्यों ठुकराते हैं? आप कौन होते हैं? हम क्यों अपने हाथ से ऐसा काम करते हैं? क्या हम लोग खुदा से बड़े हैं? खुदा तो माफ़ कर देते हैं, लेकिन इंतकाम लेने के चक्कर में हम लगे रहते हैं, हम बदला लेते हैं, दूसरों को माफ़ नहीं करते, दुश्मनियाँ बढ़ाते हैं, फतवे लगा लगा कर दूसरों को मारने पर तुले होते हैं। तो लिहाजा ये ज़रूरी है कि हम दूसरों से प्यार मोहब्बत से पेश आएँ। हुस्न सलूक माशरे को ज़िंदा और ताबिंदा रखता है और इंतकाम के जज्बात, दुश्मनी के जज्बात उस सारे माशरे में नफ़रतें फैलाते हैं और माशरे की जड़ें खोखली कर देते हैं और कुछ दिन बाद वो माशरा अपने ही हाथों ख़ुदकुशी कर लेता है। ये इंतकाम की आग, ये दुश्मनी, ये नफ़रतें, ये सब उसको डुबो देते हैं। इस माशरे को बचाना है, ये इंतकाम की आग, ये दुश्मनी, ये नफ़रतें उसको डुबो देती हैं। इस माशरे को बचाना है तो फिर परवरदिगार का उसवा हसना बदलना होगा। परवरदिगार सबके साथ प्यार करते हैं, लिहाजा हमें भी सबके साथ प्यार करना सीखना होगा। चाहे कोई दुश्मन हो, अपने आप को हमारा दुश्मन समझे, लेकिन हमारा दुश्मन कोई नहीं है। ये वो तरीक़ाकार है जिसको पढ़कर हम ये कह सकते हैं कि दूसरा शायद हमें अपना दुश्मन समझता हो, लेकिन हम किसी को अपना दुश्मन नहीं समझेंगे, हम किसी के दुश्मन नहीं बनेंगे। हम सबके साथ दोस्ताना ताल्लुकात रखेंगे, सबके साथ उफ़ दरगुज़र से काम लेंगे। दोस्त जैसे दोस्तों को मिलते हैं हम वैसे ही मिलेंगे, हम सबके साथ वैसा ही सलूक करेंगे। तो फिर हम ये कह सकते हैं कि हाँ, हम खुदा के मानने वाले हैं, जो नेकों और बदों पर अपना सूरज चमकाता है, हम उस खुदा के मानने वाले हैं जिसकी बारिश हर एक खेत पर पड़ती है, उसको ज़रख़ेज़ करती है। हम उस खुदा के मानने वाले हैं जो हमें वो प्यार सिखाता है, हम भी लोगों के साथ वैसा ही प्यार बांटना सीखें। हाँ, हम उसके मानने वाले हैं। इससे पहले हमारे तमाम दावे झूठे थे। परवरदिगार आलम से हमारी ये दरख्वास्त है कि हमें आप माफ़ फरमा दीजिए और हमें ये तौफ़ीक फरमाएं कि हम लोगों को अपना दुश्मन ना समझें, हम उन्हें अपना दोस्त समझें और सब प्यार मोहब्बत से पेश आएँ और ये माशरा जन्नत का नमूना हो। नफ़रतें, गुस्से, अदावतें, कत्ल, एक दूसरे की इज़्ज़तें लूटना, ये तमाम जहन्नुम का समा है। अगर हमने अपने माशरे को जहन्नुम ही बनाना है तो हम फ़िरदौस में जाने की तवक्को छोड़ दें। फ़िरदौस में तो हम तब जा सकते हैं जब हम अपने माशरे को जन्नत बनाने की कोशिश करें। तो आइए हम ये फ़ैसला करें और हम आज से अपने माशरे से जहन्नुम की जड़ी बूटियाँ जो पौधे लगे हैं वो उखाड़ के फेंक दें, जन्नत में जाने के पौधे लगाएं। और सबसे पहला पौधा यही है कि हम अपने दुश्मनों से प्यार करें, उनसे मोहब्बत करें, उन्हें अपने सीने से लगाएं। जैसे सैयदना मसीह ने अपने दुश्मनों से प्यार किया, जब वो उसे मसलूब कर रहे थे तो वो परवरदिगार आलम से ये कह सकते थे कि खुदाया इन तमाम को तबाह बर्बाद कर दीजिए, लेकिन नहीं, मेरे मसीह ने फरमाया, ए बाप इनको माफ़ कर दीजिए क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। हमारे अंदर भी अगर वही जज्बा पैदा हो जाए तो फिर हम इस माशरे को फिरदौस बना सकते हैं, जन्नत में जाने के लिए कामयाब हो सकते हैं।